Hello friends, Sunita Sharma kitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सर्दियों के लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी चलिए मूंगफली की चिक्की। तो मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए हमने 1 कप गुड़ का लिया है और 1 कप ही हम मूंगफली लिए हैं। तो हमने रोस्टेड वाली मूंगफली लिए हैं, इसको हमने रोस्ट करके और इसका छिलका उतार लिए हैं। बिल्कुल आसानी से उतर जाता है छिलका है जो। तो सबसे पहले हम इसके लिए तैयार करेंगे कि हमारे को मूंगफली के जमाने के लिए तो ये हमने पोलोथीन लिए है। आपके घर में जो भी अगर कोई पन्नी हो उसी के ऊपर आप जमा सकते हैं, बिल्कुल आसानी से उसको निकल जाएगी। तो इसको हम घी या आप तेल से जो भी आपके पास है उसी से ग्रीस कर सकते हैं। और ये लिए हम बटर पेपर, तो इसको भी हम ग्रीस कर लेंगे बिल्कुल घी से। तो ये लिए हम पैन, इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे 2 चम्मच पानी। बिल्कुल 2 चम्मच ही ऐड करेंगे, इसमें ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं ऐड करना हमारे को। और अब ऐड करेंगे इसमें गुड़। तो इसकी गुड़ भी ऐड कर दिए। तो इसको इस तरीके से चलाते हुए बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसकी चाशनी तैयार कर लेंगे। तो देखिए गुड़ हमारा मेल्ट होने लगा है। तो देखिए गुड़ मेल्ट भी हो चुका है। तो देखिए उबाल भी इसमें आने लगी है, गुड़ में पकने लगा है ये। तो देखिए अच्छी से इसमें उबाल आने लगी। तो चलिए अब इसको चेक करके देखेंगे कि चाशनी हमारी तैयार हो गई क्या। तो ये हम पानी लिए हैं बाउल में। तो देखिए चाशनी हमारी नहीं तैयार हुई, बिल्कुल सॉफ्ट अभी गुड़ है जो।
तो इसको हम और 2 मिनट के लिए पका लिए हैं और फिर इसको चेक करेंगे। तो देखिए अच्छे से टूटने लगा है ये। इसको और हम 2 मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए 2 मिनट भी हो चुकी है और फिर हम इसको चेक कर रहे हैं। तो देखिए अब अच्छे से जमने लगा है ये, बिल्कुल अच्छे से चाशनी है जो क्रिस्टल की तरह ये टाइट हो गई है। आप देख सकते हैं इस तरीके से टूटनी चाहिए और इसकी तार बिल्कुल इस तरीके से दिखनी चाहिए, बिल्कुल क्रिस्टल टाइप की जैसी Toffy आती है उस तरीके से। तो इस टाइम हम इसमें ऐड कर देंगे मूंगफली। और इस टाइम हमारे को बहुत ही जल्दी करना है, फ्लेम बिल्कुल हम लो करके ही हम इसमें वो करेंगे और गैस हम इसको लास्ट में हम बंद कर देंगे इस टाइम पे। तो देखिए मिक्स हो गया, तो अब इसको हम जमा लेंगे इसके ऊपर और बिल्कुल बाजार जैसी चिक्की तैयार होगी। आप इस तरीके से बनाओगे तो इसको हम सेट कर देंगे बिल्कुल जमाते हुए। तो इसके ऊपर हम पन्नी लेके और इसको हम बेलन की सहायता से इसको बेल देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल आसानी से बिल गए, एक जैसी हो गई है। उसका इसका साइज है जो लेवल। तो देखिए इसको 15 से 20 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। तो ये देखिए 15 से 20 मिनट के पहले हम इसको सेट करने के बाद में इसको थोड़े हम इसमें कट लगा देंगे और फिर इसको 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। तो आप इसमें देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से कट रही है ये चिक्की है जो, इसी का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट बनी है हमारी चिक्की। देखिए हम इसको कट कर लिए हैं। अब इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे कि अच्छे से ठंडी होने के बाद में हम तोड़ेंगे। तो ये देखिए 15 से 20 मिनट हो गई, सेट भी हो चुकी है चिक्की है जो बिल्कुल आसानी से इसको देखिए अब निकल जाएगी ये। तो जो इसके ऊपर हम पन्नी और बटर पेपर लगाए उसको निकाल लिए हैं हमने, तो ये आप देख सकते हैं।
और बिल्कुल अच्छी क्रिस्पी चिक्की बनी है ये, बहुत ही अच्छी बाजार जैसी। तो हमारे सिंपल तरीके से चिक्की बनाने की वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।